नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Carnot's Cycle को डिस्कस करने वाले हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया कि कार्नोट्स हीट इंजन क्या होता है। ओके, वहां पे हम लोगों ने समझा कि ये जो थ्योरेटिकल हीट इंजन है जो साडी कार्नोट के द्वारा इसका इंफॉर्मेशन है ना हमें दिया गया। ओके, ये है क्या, ओके, इसका इफिशियंसी किस प्रकार का होता है, इसमें जो इंजन होते हैं मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होते हैं इस इंजन के, उसके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया पिछले वीडियो में। ओके, छोटा सा वीडियो है। आज के इस वीडियो में हम लोग इस Carnot Cycle को तो समझेंगे ही, ओके, इसके साथ साथ इसका जो वर्किंग है ना कार्नोट्स हीट इंजन का, वो भी अच्छे से हमें समझ में आ जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स। बट उसके पहले कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें समझ लेनी चाहिए। देखिए ये जो Carnot Cycle है ना, इसके अंदर फोर स्टेप्स होते हैं। ओके, फोर स्टेप्स आपको मिलेंगे। दो स्टेप जो होता है मेरे प्यारे व्यूअर्स वो एक्सपेंशन का होता है, अर्थात जो वर्किंग सबस्टेंस है, है ना, जो हम लोग गैस के रूप में यहाँ पर लेंगे वो एक्सपेंड करेगा, ठीक है। और दो जो स्टेप होंगे वो कंप्रेशन के होंगे, वहां पर वर्किंग सबस्टेंस को कंप्रेस किया जाएगा। ओके, और इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि यहाँ पर फोर प्रोसेसेस हमें देखने को मिलेंगे। पहला जो होगा वो, माफ कीजिएगा, दो जो होगा वो आइसोथर्मल होगा और अगला जो दो होगा वो अडायबेटिक होगा। तो चलिए ये सारी चीज़ें तो बेसिक चीज़ें हैं, है ना, ये सारी चीज़ें तो आप आगे ग्रैब कर ही लेंगे। हमें क्या करना चाहिए, हमें सबसे पहले मेरे प्यारे व्यूअर्स यहाँ पर जो Carnot Cycle का कॉन्स्टिट्यूएंट डायग्राम था वो हमें पहले ड्रॉ करना चाहिए, तभी तो हम लोग स्टेप टू स्टेप हर चीज़ को यहाँ पर समझ पाएंगे। तो चलिए इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ पर हम लोग एक सोर्स ले लेते हैं। मान लेते हैं कि ये सोर्स है जो temperature T one degree kelvin पर है, है ना, और इसको हम लोग एक कांस्टेंट टेम्परेचर, है ना, इसी constant temperature T one degree kelvin पर ही मेंटेन रखेंगे। इसका थर्मल कैपेसिटी क्या होगा, काफ़ी लार्ज होगा सोर्स का। उसके बाद आपका ये जो दूसरा बॉक्स है, चलिए मान लेते हैं ये इंसुलेटिंग स्टैंड है या इंसुलेटिंग पैड है, जो कहना चाहो। तीसरा यहाँ पर एक और यहाँ पर चलिए बॉक्स ले लेते हैं, मान लेते हैं ये क्या है, सिंक है, है ना, और इसको भी हम लोग एक आ, कह सकते हो एक constant temperature T two degree kelvin पर मेंटेन करके रखे हैं। ओके, और इसका भी थर्मल कैपेसिटी लार्ज है। अब देखो थर्मल कैपेसिटी लार्ज होने का मतलब क्या है कि आप सिंक को कितना भी हीट दे दो इसका temperature T two degree kelvin पर ही मेंटेन रहेगा, ठीक है। अब आखिरी चीज़ है ना, मान लीजिए कि ये आपका क्या है, एक सिलेंडर है, ठीक है ना, इस प्रकार से कि हमारा जो सिलेंडर है ना वो हर तरफ से क्या है, इंसुलेटेड है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, हमारा जो सिलेंडर है वो हर तरफ से क्या है, इंसुलेटेड है, है ना, बॉटम को छोड़ करके। ओके, ये जो बॉटम है ये वाला, ये हिस्सा जो है आपका कंडक्टिंग है, इंसुलेटेड नहीं है। सिर्फ बॉटम को छोड़ करके जो भी हिस्सा है वो सारा क्या है, इंसुलेटेड है। ओके, और यहाँ पर ये जो आप पिस्टन देख रहे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये पिस्टन फ्रिक्शनलेस और वेटलेस है, है ना, कह सकते हो आप, क्योंकि Carnot cycle, Carnot heat engine क्या है, एक प्रकार का आइडियल हीट इंजन है, इसलिए ऐसा कह रहे हैं, ठीक है। और लेट अस इमेजिन कि हमारा जो वर्किंग सबस्टेंस है वो one mole of ideal gas है, one mole of ideal gas है जो इस सिलेंडर के अंदर प्रेजेंट है। ओके, अब जो है हम लोग थिंग्स को स्टार्ट करते हैं। देखिए नोट्स भी यहाँ पर है, है ना, धीरे धीरे करके हर एक चीज़ को देखते हुए चलेंगे। ओके, देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, पहला जो स्टेप है उसमें हम लोग क्या करते हैं, हमारा ये जो सिलेंडर है जो वर्किंग सबस्टेंस को अपने पास रखे हुए है, है ना, उसको क्या करेंगे, इस सोर्स पर प्लेस कर देंगे। ओके, हम लोग क्या किए, सिलेंडर उठाए, सोर्स पर रख दिए। अब जैसे ही हम लोगों ने सिलेंडर को सोर्स पे रखा, हुआ क्या मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये जो वन मोल ऑफ गैस है, है ना, मान लेते हैं, है ना, ऐसा मान लीजिए कि इनिशियली इसका प्रेशर P1 था, वॉल्यूम V1 था और टेम्परेचर जो है मान लेते हैं T नॉट था। ऐसा मान लेते हैं कि इनिशियली इसका जो टेम्परेचर है वो T नॉट था। लेकिन प्यारे व्यूअर्स, जैसे ही आपने इस सिलेंडर को उठाया और सोर्स पे रखा, क्या होगा, इसका टेम्परेचर T1 degree kelvin हो जाएगा, है ना, इसके बराबर हो जाएगा, सोर्स के बराबर इस गैस का टेम्परेचर। ओके, नाउ हम लोग एलो करेंगे कि हमारा ये जो गैस है, ये जो वर्किंग सबस्टेंस है जो इस सोर्स पर रखा है, वो अब एक्सपेंड करे। क्या करे, एक्सपेंड करे। हम लोग अलाउ करेंगे कि गैस जो है वो, है ना, धीरे धीरे एक्सपेंड करे। धीरे धीरे बोले तो क्वासी स्टैटिकली एक्सपेंड करे। क्यों भैया, क्यों क्वासी क्वासी स्टैटिकली एक्सपेंड करे? क्योंकि है ना, ये क्या एक आइडियल साइकिल है, यहाँ पर हर एक स्टेप में इक्विलिब्रियम मेंटेन होगा, इसलिए धीरे धीरे इसका एक्सपेंशन होगा वन मोल ऑफ गैस का, ठीक है। अभी ये एक्सपेंड कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है। अब देखो ये जो वन मोल ऑफ गैस है, है ना, ये एक्सपेंड कर रहा है, मतलब ये कुछ वर्क डन कर रहा है, कर रहा है ना, है ना। अब ये वर्क डन करेगा प्यारे व्यूअर्स, तो ऑब्वियस सी बात है ये खुद के इंटरनल एनर्जी के कॉस्ट पर वर्क कर रहा है, है ना, तो इसका टेम्परेचर लॉस्ट होगा, लेकिन है ना, लॉस्ट होगा, लेकिन ये क्या करेगा, टेम्परेचर लॉस्ट ना होने दे करके ये सोर्स से हीट ले लेगा और उसी अमाउंट, है ना, उसी ही अमाउंट ऑफ हीट से ये वर्क डन करेगा। ओके, ताकि इसका जो टेम्परेचर है वो टी वन डिग्री केल्विन पर ही मेंटेन रहे, है ना। दैट्स वाई ये पूरा जो प्रोसेस था इसमें क्या हुआ, टेम्परेचर मेंटेन रहा, इसलिए पहला स्टेप क्या होता है, आइसोथर्मल एक्सपेंशन का होता है, ठीक है। तो चलिए मान लेते हैं कि हमारा ये जो आ, गैस था वो एक आ, वो एक्सपेंड करके एक नया स्टेट पर पहुंच गया, मान लेते हैं एक नया स्टेट पर पहुंच गया जहां पर इसका प्रेशर P2 हो गया, वॉल्यूम V2 हो गया और टेम्परेचर जो है ये T1 डिग्री केल्विन हो गया, मतलब सोर्स के बराबर, ठीक है, ऐसा मान लेते हैं। ये सारी चीज़ें जो है प्यारे व्यूअर्स यहाँ पे लिख करके रखें। अच्छा, एक और चीज़ आपको हम बताना चाहते हैं, देखिए यहाँ पर जो 1 मोल ऑफ आइडियल गैस है ये क्या क्या सोर्स से कुछ अमाउंट ऑफ हीट लिया। चलिए मान लेते हैं कि ये जो अमाउंट ऑफ हीट ये लिया सोर्स से वो Q1 है। तो यहाँ पर जो amount of heat 1 mole of ideal gas लिया मेरे प्यारे व्यूअर्स, वो क्या किया, वो सारे अमाउंट से वर्क डन किया। क्योंकि यहाँ पर आप अभी ये चीज़ ऑब्जर्व कर पाए है ना, इसमें किसी भी प्रकार का ना तो फ्रिक्शन है पिस्टन के अंदर, कुछ भी नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है हीट लॉस्ट नहीं करेगा, है ना। जो भी अमाउंट ऑफ हीट है ये जो है वर्क डन से इक्वल होगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है, ये चीज़ अभी हम लोग देखेंगे। यहाँ पे देखिए आइसोथर्मल एक्सपेंशन का case, place 1 mole of, uh, gas contained in cylinder on the source so that the gas acquires the temperature T1 degree Kelvin of the source. Okay, let P1 V1 are the pressure and volume of the gas in initial state. Okay, this initial state is represented by point, point A P1 V1 on PV diagram. अभी PV diagram पर भी इसको रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। Now gas is allowed to expand quasi statically, ठीक है, क्वासी स्टैटिकली क्यों ये बताएँ हम लोग। And piston moves slowly and slowly upwards till the gas reaches new state B, है ना, जहां पर उसका प्रेशर P2 और V2 हो जाता है। Okay, where P2 and V2 are the pressure and volume of gas in state B. Okay, now अब देखो ये चीज हम लोग भी आपको पता है कि as the gas expands its temperature falls, है ना, तो हीट ऑब्जॉर्ब कर लेगा ताकि जो है टेम्परेचर आपका T1 degree kelvin पर ही मेंटेन रहे, और इस एक्सपेंशन के प्रोसेस के समय टेम्परेचर कांस्टेंट रहा T1 degree kelvin पर, इसलिए इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, आइसोथर्मल एक्सपेंशन का स्टेप कर रहे हैं, ठीक है। अब चलो इसको PV Diagram पर रिप्रेजेंट कर लेते हैं। देखो ये PV Diagram के लिए हम लोग एक छोटा सा बना के रखें, देखिएगा। मान लेते हैं हमारा जो ग्राफ होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, ठीक है, ऐसा कुछ, ओके, कुछ ऐसा कह सकते हो। तो मान लेते हैं ये स्टेट ए हो गया जहां पर pressure P1 volume V1, okay, ये स्टेट बी मान लेते हैं, स्टेट बी है जहां पर प्रेशर P2 volume V2, okay. और एक और चीज़ आपको पता होगा कि प्रेशर और वॉल्यूम का जो है ना, मतलब प्रेशर वॉल्यूम डायग्राम में जो कर्व होता है उसके अंडर का जो एरिया होता है ना, वो वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है, ये आप जानते होंगे। तो यहाँ से क्या करते हैं, डोटेड लाइंस ले लेते हैं ना, ताकि यहाँ से इस कर्व के अंडर का एरिया को भी लिया जा सके, ठीक है ना, ताकि वर्क डन को हम लोग एरिया से ही रिप्रेजेंट करेंगे। इसको ले लेते हैं बी प्राइम, इसको आ, क्या ले लिया जाए भैया, इसको चलो ना ए प्राइम ले लेते हैं, ठीक है। तो A B, B prime, A prime, A जो है ये वर्क डन को भी रिप्रेजेंट करेगा। देखिए यहाँ लिखे हैं ये सारी चीज़ें, है ना, आप नोट डाउन भी करते जा सकते हैं। In this process of isothermal expansion, okay, the gas moves from state A P one B one to state B P two V two, okay, and it is represented by curve A B, है ना, ये जो कर्व है इस कर्व ए बी से इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Now okay, let Q one amount of heat is absorbed by the source, ये चीज़ बताई ही आपको। Then work done in step one, step one में जो वर्क डन होगा वो क्या होगा, integral V one to V two P D V, है ना।
क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है ना, वी वन से वी टू चला गया और पी डी वी हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं। अब चूंकि आप देखो प्रेशर भी यहाँ पर बदल रहा है तो ये हम लोग यहाँ ले रहे हैं, बट एक्चुअली मैं आइसोथर्मल एक्सपेंशन के लिए अपने पास फॉर्मूला है, एक्सपेंशन नहीं, अ, अगर कहीं आइसोथर्मल प्रोसेस हो रहा हो तो उस केस में वर्क डन निकालने के लिए अपने पास ये फॉर्मूला है R T one log E V two by V one, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यहाँ लिख दिए। और जैसे कि हम लोग कहें कि ये जो कर्व है ना, इस कर्व के अंडर का जो एरिया है वो भी वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है, तो हम लोग ऐसा लिख दिए area B, B prime A prime A, ठीक है। अब चूंकि एक और चीज़ हम लोग आपको बता ही दिए थे पहले ही कि जो अमाउंट ऑफ हीट ऑब्जॉर्ब होगा ना वो वर्क डन से इक्वल होगा, है ना, तो इसलिए हम लोग क्यू वन को डब्ल्यू वन से इक्वल कर रहे हैं। ये आपका स्टेप नंबर वन, ठीक है। स्टेप नंबर वन जो है काफ़ी बड़ा हो गया, आप देख रहे हैं, है ना, दस मिनट में क्लियर हुआ। अब जो है, है ना, जल्दी जल्दी क्लियर हो जाएगा। अब है अडाइबेटिक एक्सपेंशन का केस, दूसरा स्टेप। तो चलिए वापस से कहाँ चलते हैं, अपना डायग्राम में। यहाँ पर देखिएगा मेरे प्यारे व्यूअर्स, दूसरा स्टेप है। इसमें क्या होगा, हमारा ये जो सिलेंडर है जो वर्किंग सबस्टेंस कंटेन कर रहा है, इसको हम लोग क्या करेंगे, इंसुलेटिंग पैड पर रख देंगे। अभी इस सिलेंडर का बॉटम क्या था, कंडक्टिंग, लेकिन जैसे ही इस इंसुलेटिंग पैड पर इसको रखोगे क्या होगा, ये चारों तरफ से कंप्लीटली थर्मली आइसोलेट हो जाएगा, है ना। मतलब ये ना तो हीट गेन कर पाएगा ना ही हीट लॉस्ट कर पाएगा। इस स्थिति में प्यारे व्यूअर्स हम लोग चाहते हैं कि गैस एक्सपेंड करे। लेट अस एज्यूम कि गैस जो है वापस से अपना जो स्टेट था उसका बी, इसको बी ले लेते हैं, है ना, यहाँ से वो वापस से एक्सपेंड करना शुरू कर गया। अब देखो होता क्या है ना, जब वो कहीं से हीट ले नहीं सकता है, है ना, वर्क डन करने के लिए, तो वो क्या करेगा, वो खुद के इंटरनल एनर्जी के कॉस्ट पर वर्क डन करेगा, है ना, खुद के इंटरनल एनर्जी के कॉस्ट पर वर्क डन करेगा। मतलब इसका टेम्परेचर यहाँ पर डिक्रीज करेगा, है ना। फर्स्ट स्टेप में डिक्रीज हुआ तो वो तो सोर्स से ले लिया, है ना, इसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहा, आइसोथर्मल प्रोसेस का केस हो गया। लेकिन यहाँ पर वो कहीं से हीट ले ही नहीं सकता है। ओके, दैट्स वाई ये जो आपका स्टेप है ये अडाइबेटिक एक्सपेंशन का केस है, ये अडाइबेटिक प्रोसेस है। ओके, तो चलिए इमेजिन करते हैं कि हमारा जो सिलेंडर है, माफ कीजिएगा जो पिस्टन है वो यहाँ पर पहुंचा, एक स्टेट सी में पहुंचा जहां पर उसका प्रेशर हो गया पी थ्री, वॉल्यूम हो गया we three और टेम्परेचर चलिए डिक्रीज करके टेम्परेचर जो है वो हो गया टी टू डिग्री केल्विन, ऐसा ऐसा ले लेता है, ठीक है ना। ओके, है ना। और इसको जो है हम लोग अगर PV Diagram में रिप्रेजेंट करें तो कुछ इस प्रकार से इसको हम लोग PV Diagram में रिप्रेजेंट कर सकेंगे, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। मान लेते हैं ये जो है आपका पॉइंट सी है, यहाँ पर pressure P three, volume V three, और जैसे कि हम लोग कहें कर्व के अंडर का जो एरिया होता है ना वो वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है। ओके, ये चीज़ समझ पा रहे होंगे आप, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखे हैं, है ना। आप स्क्रीनशॉट लेकर के थिंग्स को लिख सकते हैं, सारा चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, है ना। कुछ भी डाउट होगा आप कमेंट करके पूछ लीजिए। ओके, तो यहाँ देखिए वर्क डन जो हुआ इस अडाइबेटिक एक्सपेंशन के केस में, है ना, है ना, मतलब है कि हमारा जो गैस था ना वो स्टेट बी से, है ना, स्टेट सी गया, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से वहाँ गया तो कुछ वर्क डन किया, वो वर्क डन को हम लोग डब्ल्यू टी, डब्ल्यू टू ले लिए, और ये किससे इक्वल हुआ, integral V two to V three, है ना, वॉल्यूम बढ़ा, P D V is equal to, अभी अडाइबेटिक प्रोसेस है, अडाइबेटिक प्रोसेस के केस में जो वर्क डन होता है उसका फॉर्मूला कुछ इस प्रकार का होता है। अब देखिए अगर आपको ये नहीं पता है कि अडाइबेटिक जो प्रोसेस होता है और जो आइसोथर्मल प्रोसेस होता है उसके अंदर जो भी वर्क डन होता है उसके लिए एक फॉर्मूला है हमारे पास, ओके, है ना। अगर आप उन फॉर्मूलाज के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारा जो playlist है Thermodynamics का उसको आप एक बार ज़रूर चेक कीजिए, डेफिनेटली वो playlist हेल्पफुल होगा। ओके, नाउ अभी जो वर्क डन है वो आपका एरिया अंडर द कर्व से इक्वल है, जैसे कि हम लोगों ने कहा। अभी बी सी, इसको सी प्राइम ले लो, बी प्राइम और बी हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ है। ओके, चलो चलते हैं कहाँ पर, थर्ड स्टेप में। हमारा जो तीसरा स्टेप है प्यारे व्यूअर्स वो है आइसोथर्मल कंप्रेशन का। चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, क्या लिखी हुई हैं तो चलिए इसको समझते हैं। तो दो स्टेप्स हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, हमारा सिलेंडर इंसुलेटिंग पैड पर रखा हुआ था। अब क्या करते हैं, वापस से जो है इसको उठाते हैं और कहते हैं भैया चलो सिंक पर जो है अब तुम आ जाओ, है ना, सिंक पर रख देते हैं। अब मेरे प्यारे व्यूअर्स जैसे ही हम लोगों ने इस सिलेंडर को सिंक पर रखा, क्या हुआ, इसका बॉटम वापस से कंडक्टिंग बन गया, है ना, जो बॉटम था है ना वो वापस से कंडक्टिंग बन गया। अब देखो यहां पर क्या होगा, अब यहां पर कंप्रेशन स्टार्ट होगा, ठीक है। अभी हमारा ये स्टेट सी में था gas, pressure P three, volume V three और temperature T two, T two degree kelvin था। अब हम लोग क्या करेंगे, इस पिस्टन को पकड़ेंगे। अभी तक जो यहाँ पर गैस था ना वो वर्क डन कर रहा था, मतलब दोनों ही केस में वर्क डन पॉजिटिव था। लेकिन अब क्या होगा, गैस पर वर्क डन किया जाएगा, तो अब जो वर्क डन होगा वो नेगेटिव होगा, ठीक है, है ना। मतलब है कि डब्ल्यू टू भी पॉजिटिव था, है ना, डब्ल्यू वन भी पॉजिटिव है, लेकिन डब्ल्यू थ्री और डब्ल्यू फोर जो है वो नेगेटिव होगा, ठीक है। अभी पिस्टन को इधर पकड़ने का और इधर जो है पुश करने का, धीरे धीरे कंप्रेस करने का। तो आप जब कंप्रेस करोगे इसको तो मान लेते हैं वो एक नया स्टेट पर पहुंच गया, एक ऐसा स्टेट है ना, मान लेते हैं यहीं कहीं पर वो स्टेट होगा, मान लेते हैं, है ना, इस जगह पर मान लीजिए वो पहुंचा, है ना, कंप्रेस करते वक्त, ठीक है, है ना। अब देखो कंप्रेस कर, कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, उस पर जो प्रेशर है ना वो बढ़ रहा है, तो प्रेशर भी चेंज होगा, ऑब्वियस सी बात है, उसका वॉल्यूम घटेगा तो वॉल्यूम भी चेंज हो रहा है। अभी देखो मेन चीज़ क्या है कि हम लोग जब इसको कंप्रेस करेंगे ना तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, है ना। अब टेम्परेचर बढ़ेगा मेरे प्यारे व्यूअर्स तो क्या होगा, क्या होगा, है ना, जो भी एक्स्ट्रा टेम्परेचर यहाँ बढ़ेगा, है ना, उसको, है ना, हीट के दौर पर वो क्या करेगा, इस सिंक को रिप्रेज-, अ, सिंक को रिजेक्ट कर देगा, है ना। ये वन मोल ऑफ गैस जो एक्स्ट्रा टेम्परेचर बनेगा वो क्या करेगा, उसको इस सिंक को रिक-, अ, क्या करेगा, रिजेक्ट कर देगा, है ना, ताकि इसका temperature T two degree kelvin पर मेंटेन रहे। अब यहाँ पर टेम्परेचर इसका टी टू डिग्री केल्विन पर मेंटेन रह रहा है, मतलब जो तीसरा स्टेप है वो क्या है, आइसोथर्मल कंप्रेशन का केस है। हम लोग इसको इस प्रकार से कंप्रेस कर रहे हैं कि इसका temperature T two degree kelvin पर मेंटेन रहे और जो एक्स्ट्रा यहाँ पर टेम्परेचर बन रहा है उसको हीट के फॉर्म में ये सिंक को रिजेक्ट कर दे रहा है। ओके, तो ये क्या है, आइसोथर्मल कंप्रेशन का केस है। अगर इसको हम लोग रिप्रेजेंट करना चाहें PV Diagram पर तो कैसे कर पाएंगे, अ, कुछ इस प्रकार से जो है इसको पी, अ, माफ़ कीजिएगा ऐसा हो गया, कुछ इस प्रकार से इसको PV Diagram पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, मान लेते हैं ये आपका डी है, है ना, पॉइंट डी है, अ, जहाँ पर प्रेशर पी फोर है, वॉल्यूम we four है। ठीक है, और ऑब्वियस सी बात है, आप जानते ही हैं कि कर्व के नीचे का जो एरिया है वो वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, चलिए ये चीज़ समझ गए होंगे आप, ये सारी चीज़ें यहाँ लिखे हैं हम लोग, एक बार देख लेते हैं। Now remove the cylinder from the insulating stand, okay, and place it on the sink at temperature T two degree kelvin. Now slowly and slowly push, uh, push the piston downward, the gas is compressed and its temperature rises. Okay, ये चीज़ समझ गए आप, है ना, कंप्रेस करेंगे तो टेम्परेचर रेज करेगा गैस का। The heat will flow from the gas to the sink and its temperature becomes T two degree kelvin. Temperature raise किया लेकिन टेम्परेचर जो है कहाँ चला गया, मतलब हीट के फॉर्म में कहाँ चला गया, सिंक को रिजेक्ट कर दिया गया ताकि उसका temperature T two degree kelvin पर ही मेंटेन रहे। अब ये टेम्परेचर कांस्टेंट रहा इस प्रोसेस के समय, तो इस प्रोसेस को आइसोथर्मल कंप्रेशन का नेम दे दिया गया। ओके, यहाँ पर देखो अब हम लोग, है ना, वो तो बस बताया, अब फिर कह रहा है कि पिस्टन को कंटिन्यू रखो ताकि एक नया स्टेप, है ना, एक नया स्टेट को वो रीगेन कर सके जहां पर उसका प्रेशर पी फोर और volume V four. Okay, at constant temperature T two degree kelvin. Okay, ये जो प्रोसेस है आइसोथर्मल कंप्रेशन का, जहां पर गैस हमारा स्टेट सी से स्टेट डी जा रहा है, इसको हम लोग एक कर्व सी डी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये जो कर्व सी डी है इससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ओके, ऑन PV Diagram. और ऐसा मान लेते हैं कि यहाँ पर तो कुछ अमाउंट ऑफ हीट रिजेक्ट किया गया सिंक को, तो मान लेते हैं कि Q two amount of heat जो है सिंक को रिजेक्ट किया गया। अब देखो यहाँ पर कहीं से तो हीट ये लिया नहीं ना था, कंप्रेस ही किया, तो जितना अमाउंट ऑफ हीट ये रिजेक्ट किया ना, है ना, क्योंकि ज-, जो भी वहाँ अमाउंट ऑफ हीट, मतलब ऐसा कह सकते हो जो टेम्परेचर रेज किया वो वर्क डन के कारण रेज किया, और temperature T two degree kelvin पर इसको क्या करना है, कांस्टेंट रखना है, तो जितना भी वहाँ वो रेज किया टेम्परेचर वो हीट के फॉर्म में रिजेक्ट हो गया। तो ऐसा कह सकते हैं हम लोग कि जो अमाउंट ऑफ हीट यहाँ रिजेक्ट किया गया वो वर्क डन से इक्वल होगा। ये चीज़ पहले ही आपको बता दी है ना, कंफ्यूज मत करिएगा इस चीज़ में।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखे हम लोग को let Q two amount of heat is rejected by the gas to the sink is equal to work done on the gas, this is Q two is equal to W three. अच्छा देखो डब्ल्यू थ्री है, यहाँ पे हम लोग डब्ल्यू टू लिख दिए थे, ये स्टेप थ्री है तो इसको थ्री ले लेंगे, ठीक है ना। चलो अब ये क्या है आपका आइसोथर्मल कंप्रेशन का केस है, इसमें कंप्रेशन हो रहा है अर्थात वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। यहाँ पर we three बड़ा है as compare to V four, ध्यान रखिएगा, इसलिए इधर नेगेटिव का सिंबल लगाया गया क्योंकि डीवी क्या है, नेगेटिव है। अब आइसोथर्मल प्रोसेस है तो हम लोग जो है उसका जो फॉर्मूला होता है वो यूज कर लिए, है ना, और उस वर्क डन को इस एरिया से रिप्रेजेंट कर दिए। साथ ही साथ जो अमाउंट ऑफ हीट है ना वो डब्ल्यू थ्री से इक्वल होगा क्यू टू से, ठीक है, ये भी चीज़ जो है ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं कहाँ पर मेरे प्यारे व्यूअर्स, हम लोग चलते हैं हमारा जो चौथा स्टेप है, आखिरी स्टेप एडियाबेटिक कंप्रेशन का, जहां पर हमारा ये जो, अ, सिलेंडर है जो one mole of ideal gas consist कर रहा है, इसको वापस से क्या करेंगे, सिंक से हटा करके बोलेंगे भैया चलो कहाँ पर, इंसुलेटिंग पैड पर, वापस से इंसुलेटिंग पैड पर रख दिया जाएगा इसको। जैसे ही इसको इंसुलेटिंग पैड पर रखेंगे मेरे प्यारे व्यूअर्स, क्या होगा, ये वापस से चारों तरफ से आइसोलेट हो जाएगा। और उस केस में जब आप इसको कंप्रेस करोगे स्लोली स्लोली क्वासी स्टैटिकली, जब आप इसको कंप्रेस करोगे तो ये एक न्यू स्टेट को अटेंड करेगा। ओके, एक ऐसे न्यू स्टेट को जहां पर इसका प्रेशर जो है वापस से क्या हो जाएगा, पी वन we one हो जाएगा। और चूंकि यहां पर पहले से ये क्या था, टी टू डिग्री केल्विन पर था, अब कंप्रेस किया गया तो कुछ टेम्परेचर और रेज किया इसका, है ना, रेज किया ना टेम्परेचर। अब सिंक पर जब था तब तो वो टेम्परेचर रिजेक्ट कर दिया, लेकिन यहां पर चारों तरफ से आइसोलेटेड है भैया, टेम्परेचर तो रिजेक्ट कर ही नहीं सकता, तो क्या होगा, इसका टेम्परेचर रेज कर जाएगा। तो मान लेते हैं कि ये जो है वापस से टी वन डिग्री केल्विन पर आ गया, मान लीजिए, है ना। तो अब देखो इनिशियल प्रेशर और वॉल्यूम भी हो गया और टेम्परेचर जो है इसके बराबर भी आ गया, टी वन डिग्री केल्विन के बराबर भी आ गया। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पे हम लोग लिखे हैं Now remove the cylinder from the sink and place it on the insulating stand. The gas is completely thermally isolated from the surroundings. Now compress the gas adiabatically till it reaches its initial state AP1 B1 and temperature becomes T2 degree Celsius, है ना, T2 degree Kelvin. ठीक है, समझ रहे हैं ना, वो अपने initial state P1 V1 को गेन कर ले, ओके, और जो टेम्परेचर है ना वो T1 degree kelvin बन जाए। अब इस केस में ना तो हीट जो है वो अब्जॉर्ब किया ना ही रिजेक्ट किया, तो ये जो प्रोसेस है ये एडियाबेटिक कंप्रेशन का है, है ना। और ये जो गैस डी से स्टेट ए पर पहुंच रहा है उसको हम लोग एक कर्व डी ए से रिप्रेजेंट करेंगे PV Diagram पर कुछ इस प्रकार से, ऐसे।
यहाँ से लेके ऐसा रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है ना। कुछ ऐसा जो है इसका रिप्रेजेंटेशन होगा डी ए, है ना। अब देखिए एक चीज़ है जहाँ पर आप हो सकता है कंफ्यूज कर रहे हो, हम लोगों ने ऐसा कहा था कि इनिशियली इसका टेम्परेचर टी टी नॉट है, है ना, है ना, ऐसा हम लोग कहें, है ना, बिल्कुल कहें। अब देखिए जब आप इस सिलेंडर को उठा के इस पर रखें ना, तभी तो इसका जो है आपका टेम्परेचर टी वन टी वन हुआ था, है ना, और जब इसका स्टेट बदला तभी इसका टेम्परेचर टी वन ही था, इसलिए इन दोनों में कंफ्यूज मत कीजिएगा। हम लोगों ने ऐसा कहा कि इनिशियली जब इसको सोर्स पर नहीं रखा गया था तब इसका टेम्परेचर टी नॉट था, ठीक है ना, कंफ्यूज मत करिएगा। चलिए तो ये चीज़ समझ गए। अब ये जो कर्व डी ए था इसके अंडर का जो एरिया है, इस चलिए इसको डी प्राइम ले लेते हैं, वो वर्क डन को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पर हम लोग लिखे हैं W four is equal to minus, है ना, V four to V one, V one तो कम है भैया वी फोर से, है ना, तो पी डी वी। और यहाँ पर हम लोग क्या किए हैं, V one to V four रखे हैं, है ना, क्योंकि एक्चुअली में एक्चुअली में अगर आप देखो तो वी वन जो है आ, आ, वो छोटा है वी फोर से, है ना, क्योंकि वी फोर तो बड़ा है इसलिए ऊपर रखा गया इसको। और यहाँ पर चूंकि लिमिट्स बदला गया इसलिए नेगेटिव का सिंबल हटा, है ना, ये तो आप जानते ही हैं डेफिनेट इंटीग्रल्स का प्रॉपर्टी है। और चूंकि प्रोसेस क्या था डायबिटिक, तो डायबिटिक के वर्क डन का फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ किए, और जो एरिया है कर्व के अंडर का वो कुछ इस प्रकार से अब, है ना, हम लोगों ने कर दिया मेंशन। अब जो है ये सारी चीज़ें हम लोगों ने लीक कर, अब क्या किया जाए भैया, अब जो है चला जाए और थोड़ा सा वर्क डन जो है नेट वर्क डन उसका कैलकुलेशन किया जाए। अब देखो नेट वर्क डन जो होगा मान लेते हैं कि वो W है, ठीक है ना, और ये किससे इक्वल होगा, W1 plus W2 plus W3 plus W4 से, है ना, चारों स्टेप में जो वर्क डन किया गया। अब आपको पता है पहला स्टेप और दूसरा स्टेप अडाई आ, मतलब एक्सपेंशन का था, तो उसमें वर्क डन जो है ना वो पॉजिटिव होगा, लेकिन तीसरा और चौथा स्टेप कंप्रेशन का था, मतलब वर्क डन गैस पर किया गया था, तो वर्क डन को नेगेटिव लेंगे। अब देखो पहला जो आ, हमारा W1 है ना, इसमें अगर आप गौर से देखो तो क्या आपको दिखता है, क्या दिखता है आपको कि W1 जो है ये आपका एरिया अंडर कर्व से इक्वल था, okay, area under this curve से इक्वल था, मतलब A B B prime A prime से इक्वल था, प्लस W2 जो है आपका इसके अंडर का इक्वल था, मतलब area under B C C prime B prime कह सकते हो, प्लस सी डी के लिए आप ले लेंगे C C prime D prime D, और डी ए के लिए क्या ले लेंगे, area D D prime A prime A ले लेंगे, ठीक है। अब देखो टोटल यहाँ पर जो नेट वर्क डन होगा ना, ओके, ये एक्चुअली में W1 है ना, माइनस डब्ल्यू थ्री होगा, क्योंकि यहाँ पर ना बाय इंस्पेक्शन हम लोग ये कहेंगे कि डब्ल्यू टू और डब्ल्यू फोर इक्वल है, है ना, क्योंकि दोनों ही केस में ना तो हीट लिया गया ना ही हीट दिया गया, मतलब Q2 दोनों ही केस में जीरो है, तो हम लोग ये कहेंगे कि ये दोनों जो है एक दूसरे से इक्वल होगा, इसलिए हम लोग जो है दोनों को कैंसल आउट करके हटा देंगे, ठीक है, W2 और W4 को, ठीक है। अब बचा क्या W1 और W3, दोनों के बीच का एरिया यहाँ पे देखिए, ये है area A B, B prime, A prime, okay, और W3 क्या है आपका एरिया डी, माफ कीजिएगा ये है ना, हाँ सी है, C, C prime, D prime, D. अभी जब आप माइनस करोगे ना, ये एरिया है ए बी और ये सी डी वाला, ये इसके नीचे का, ये इसके नीचे का, माइनस करोगे तो आपको ये शेडेड रीजन का एरिया मिलेगा, ये जो शेडेड रीजन है, है ना, ए बी सी डी, ये मिलेगा। अर्थात जो यहाँ पर नेट वर्क डन किया जा रहा है किसके द्वारा, वर्किंग सबस्टेंस के द्वारा, ये एक्चुअली में किससे इक्वल है, एरिया अंडर द, मतलब area of the shaded, shaded portion, है ना, शेडेड पोर्शन का जो एरिया है ना, area A B C D, उससे जो है नेट वर्क डन आपका इक्वल है, ठीक है। और ऐसा भी कह सकते हो कि W जो है ना, ये एक्चुअली में Q1 माइनस Q2 से इक्वल है, क्योंकि W1 क्या था, Q1 से इक्वल था, कहा ना हम लोग, है ना, ये चीज़ तो आप लोग को यही बताएं, W1 Q1 से इक्वल है और आपका जो W3 है ये Q2 से इक्वल है, ये तो बताएं ही आपको, ओके। अब यहाँ देखिएगा मेरे प्यारे व्यूअर्स, हमें, हम लोग जो है इफिशियंसी देखते हैं ना, Carnot's heat engine, okay, heat engine का जो इफिशियंसी होगा, चलिए उसको ईटा ले लेते हैं, तो वो क्या होता है, one minus Q two by Q one होगा, है ना, क्योंकि बेसिकली क्या होता है efficiency, work done by amount of heat absorb, और वर्क डन क्या है, Q one minus Q two करोगे तो यही मिलेगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर चीज़ें हमें और समझने की आवश्यकता है, क्योंकि हमें क्या पता है कि हमारा जो Q2 है ना, ओके, इसको अब हटा देते, इसका काम हो गया है। Q2 जो है वो किससे इक्वल है, देखो इससे इक्वल है, R T two log E क्या है, V three by V three by V four है, इससे इक्वल है। और इसी प्रकार से Q1 जो है ना आपका, वो R T one, okay, log E, log E V two by V one से, uh, एक minute, V one by V two से इक्वल होना चाहिए, हम लोग चेक कर लेते हैं ना, यहाँ पर देखो, ओके, डेफिनेटली यहाँ पर देखिए V two by V one से इक्वल है एक्चुअली में, okay, V two by V one है ना, तो, तो इसको जो है V two by V one कर दीजिएगा, ठीक है, माफ करिएगा, V two by V one है। अब यहाँ पर मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, इफिशियंसी तो हमें बड़ा अजीब टाइप का मिल रहा है, one minus R T two log E, okay, आ, क्या है भैया, V three by V four, okay, by R T one log E V two by V one, कुछ ऐसा मिल रहा है। देखिए इंस्पेक्टली हम लोग ये कह सकते हैं कि आर और आर तो कांस्टेंट है, तो चलिए इन दोनों को काट के हटा देंगे, बच गया T two log E V three by V four, T one log E V two by V one. इसका क्या करें मेरे प्यारे व्यूअर्स बताइए। देखिए चलिए थोड़ा सा ना यहाँ पर थिंग्स पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं ताकि हम लोगों को कुछ थिंग, थिंग्स क्लियर हो सके। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए हम लोग को पहले तो आ, अपना PV Diagram लेना चाहिए। अच्छा यहाँ पर अगर आप गौर से देखिए तो ये जो बीसी था ना, ये एक्चुअली में अडाइबेटिक प्रोसेस के लिए कर्व है और ये डीए भी अडाइबेटिक प्रोसेस के लिए कर्व है, ठीक है, है ना। तो ये जो अडाइबेटिक है बीसी और डीए, इस पर अगर हम लोग देखें तो बी और सी दोनों इसी पर लाई कर रहा है, है ना। ओके, अभी सी डी और ए बी को हटा दीजिए, ये दोनों का केवल बात करिए यहाँ पर। तो ऑब्वियस सी बात है बीसी पर ही ये जो है दोनों पॉइंट्स लाई कर रहा है, डीए जो डीए लाइन है उसी पर डी और ए भी लाइन कर लाई कर रहा है। तो हम लोग ना इन दोनों के लिए अगर अडाइबेटिक प्रोसेस का इक्वेशन लिखें इन दोनों के लिए, तब जा करके हम लोग जो है इसको सॉल्व करके थिंग्स को और सिंपलर कर पाएंगे। देखिए एक्चुअली में आ, अगर हम लोग यहाँ पर ये जो अडाइबेटिक है, अडाइबेटिक अडाइबेटिक कर्व जो है यहाँ पर बीसी, अगर इसके लिए ले तो हम लोग चूंकि अडाइबेटिक बीसी है, इस पर दोनों ही पॉइंट्स लाई कर रहा है बी और सी, तो बी और सी दोनों के लिए अगर आप अडाइबेटिक इक्वेशन लिखो तो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा कि टी वन we one, माफ़ कीजिएगा टी वन we one नहीं होना चाहिए क्योंकि ये भी है ना, हाँ we to होगा, ओके, क्योंकि आ, इस केस में जो है टेम्परेचर टी वन ही था ना, हम लोग टेम्परेचर और वॉल्यूम के टर्म्स में इसको लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर और वॉल्यूम ही है, है ना, इसलिए तो इसको गामा माइनस वन कर दीजिए और इधर आपका हो जाएगा T two V three gamma minus one, है ना। इसी प्रकार का ना इक्वेशन होता है आपका, ठीक है, किसका इक्वेशन होता है अडाइबेटिक प्रोसेस के लिए, ठीक है। सेम चीज़ हम लोग ये जो अडाइबेटिक सी डी है ना इसके लिए करेंगे, क्योंकि सी और डी क्या है सेम पॉइंट्स पर लाई कर रहा है, तो दोनों का दोनों के लिए कांस्टेंट सेम होगा, इसलिए हम लोग दोनों को यहाँ पर इक्वल ले रहे हैं, ठीक है ना। ओके, अगर आपने अडाइबेटिक इक्वेशन के बारे में थिंग्स पढ़ा है तो आप ये चीज़ समझ पा रहे होंगे, है ना। अब देखिए यहाँ पर दो, ये जो अडाइबेटिक है डी ए, इसी पर दोनों पॉइंट्स डी और ए लाई कर रहा है, तो हम लोग इसके लिए भी क्या कर सकते हैं, सेम तरीके का एक और इक्वेशन यहाँ पर लिख सकते हैं कुछ इस प्रकार से, T one V one gamma minus one is equal to, okay, यहाँ पर टेम्परेचर डी वाले में टी टू था ना, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं T two V four gamma minus one. अब आप क्या करो, यहाँ पर आप जो है ना इसको ये, ये जो है, चलो इसको इक्वेशन वन ले लो, इसको टू ले लो, इक्वेशन वन को टू से डिवाइड कर दो, तो T one V two gamma minus one, T one V one gamma minus one is equal to T two V three gamma minus one और T two V four gamma minus one. देखो T two T two cancel, T one T one cancel, क्या बचा आपके पास, V two gamma minus one. Okay, अब देखो गामा माइनस वन दोनों में कॉमन है, तो ऐसा करो उसको ऊपर ले लो और इसको ऐसे लिख दो V two by V one gamma minus one. Same चीज़ इसमें भी करिए, V three by V four और ऊपर में गामा माइनस वन, ये दोनों gamma minus one gamma minus one cancel हो जाएगा, पावर आपके पास क्या बचेगा, V two by V, V two by V one is equal to V three by V four. अब देखो ये दोनों तो सेम आ गया ना, V three by V four और V two by V one. अब क्या करेंगे, बोथ साइड्स लॉग लगा देंगे इसमें, तो क्या हो जाएगा, log e V two by V one is equal to log e V three by V four. तो ऑब्वियस सी बात है ये दोनों इक्वल आ रहा है, तो हम लोग जो है मेरे प्यारे व्यूअर्स इन दोनों को कैंसिल कर देंगे, है ना। ये दोनों कैंसिल हुआ, आपका जो है इफिशियंसी का वैल्यू कुछ ऐसा मिला, है ना। Efficiency eta is equal to one minus T two by T one, और आपका इफिशियंसी इससे भी इक्वल है one minus Q two by Q one से। तो इन दोनों को देखते हुए और एन इंस्पेक्ट हम लोग ये कह सकते हैं कि T two by T one जो है ये Q two by Q one से इक्वल है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, हर जगह पर प्रयोग होता है। तो इस तरह से जो है Carnot's Cycle के केस में जो Net Work Done हुआ, ओके, ये हम लोग पता कर सकते हैं, इफिशियंसी भी पता कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से। अब कुछ बातें हैं जो हमें थोड़ी समझनी चाहिए, है ना, जो हम लोग इन फॉर्मूलाज की मदद से समझ पाएंगे। क्या क्या निकला इफिशियंसी का formula, eta is equal to one minus T two by T one is equal to one minus Q two by Q one. अभी इसको आप ऐसे लिख दो, वन माइनस टी वन, माफ कीजिएगा, eta is equal to T one minus T two by T one, कुछ ऐसे। अब इसको देख करके क्या पता चल रहा है कि ईटा जो है ना वो T one minus T two पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, अर्थात आपका जो सोर्स है और जो सिंक है, है ना, ये सोर्स का टेम्परेचर, ये सिंक का टेम्परेचर, तो सोर्स और सिंक के टेम्परेचर के बीच का डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा कार्नोट्स हीट इंजन का इफिशियंसी होगा। ये देख के हम लोग बता सकते हैं, है ना, ये चीज़ देख करके ऑब्जर्व हो रहा है। साथ ही साथ इसका जो इफिशियंसी है इसमें देखो कहीं पर भी वॉकिंग सबस्टेंस की चर्चा नहीं हो रही, अर्थात जो आपका इफिशियंसी है ना कार्नोट्स हीट इंजन का, वो आपका कह सकते हो कि वॉकिंग सबस्टेंस के नेचर पर डिपेंड नहीं करेगा, कहीं पर भी चर्चा ही नहीं है तो क्या डिपेंड करेगा, है ना। ये चीज़ आप समझ गए होंगे। ओके, तो चलिए आज के इस वीडियो में मेरे प्यारे व्यूअर्स हम लोगों ने Carnot Cycle को डिस्कस किया, बिल्कुल डिटेल्स में डिस्कस किया। होप ये सारी चीज़ें जो है आपके लिए हेल्पफुल होंगी।
है ना। हर एक स्टेप जो है हम लोगों ने समझाने का आपको प्रयास किया है। अगर आपको लगता है कहीं पर कुछ डाउट है, कुछ पूछना है, डेफिनेटली कमेंट कीजिए, ठीक है। आपका हर एक जो भी कमेंट होता है उसका हम जवाब देते हैं, ठीक है। तो आप कमेंट करिए और हमारा जो व्हाट्सअप है आप उस पर भी ज्वाइन करके अपना कमेंट्स पोस्ट कर सकते हैं। और जो प्लेलिस्ट है हमारा Thermodynamics का, उसको ज़रूर से ज़रूर चेक करिए, है ना। डेफिनेटली एक एक वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे कहाँ पर, अगले वीडियो में।